Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं क्या है G20 शिखर सम्मेलन, यानी कि G20 शिखर सम्मेलन से पहले इससे जुड़े सभी बेसिक सवालों के ऊपर हम बात करेंगे। G20 की 18वीं समिट इस वर्ष 9 और 10 सितंबर को होने जा रही है। इस साल भारत पहली बार G20 की मेज़बानी करने जा रहा है। इसके लिए काफ़ी जोर शोर से तैयारियां की जा रही है। दिल्ली को सजाया जा रहा है। ग्लोबल इकोनॉमी में करीब 80% से ज़्यादा का प्रतिनिधित्व करने वाले G20 की अध्यक्षता करना भारत के लिए एक बड़ा मौका है। इस शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए दुनिया भर से शीर्ष नेता आ रहे हैं। इसमें अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden, UK PM Rishi Sunak, France के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो सहित दुनिया के 19 देशों के प्रमुख इसमें शामिल होने के लिए आ रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं कि क्या है G20। G20 को ग्रुप ऑफ़ ट्वेंटी भी कहा जाता है। इस समूह के 19 देश सदस्य हैं। ग्रुप का 20वां सदस्य यूरोपियन संघ है। G20 summit का आयोजन साल में एक बार होता है। हालांकि 2008 से शुरुआत के बाद 2009 और 2010 में G20 summit का आयोजन दो दो बार किया गया था। इस सम्मेलन में ग्रुप के सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्षों को बुलाया जाता है और कुछ अन्य देशों को भी बुलाया जाता है। इसके बाद सभी देशों के राष्ट्राध्यक्ष बैठकर कई मुद्दों पर चर्चा करते हैं। भारत की अध्यक्षता में इस साल G20 सम्मेलन दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित होने जा रहा है। अब हम बात करेंगे कि G20 में कौन-कौन से देश सदस्य हैं। G20 को सबसे बड़ा वैश्विक संगठन माना जाता है। इसके सदस्य देशों में भारत के अलावा फ्रांस, चीन, Canada, Brazil, Australia, Argentina, America, UK, तुर्की, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका, सऊदी अरब, रूस, मैक्सिको, जापान, इटली, इंडोनेशिया तथा 20वें सदस्य के तौर पे यूरोपियन संघ शामिल हैं। G20 की ऑफिशियल वेबसाइट के अनुसार वेब G20 की ऑफिशियल वेबसाइट के अनुसार वैश्विक व्यापार में भी ये संगठन 80% की हिस्सेदारी रखता है और करीब दो तिहाई आबादी का प्रतिनिधित्व करता है। अब हम बात करेंगे कि G20 समूह कैसे काम करता है। G20 की अध्यक्षता किसी भी देश को एक साल के लिए दी जाती है। इस मौके पर G20 की अध्यक्षता करने वाले देश के साथ मिलकर अन्य देश के प्रमुख विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करते हैं, जिसमें आर्थिक पक्ष से लेकर अंतर्राष्ट्रीय विषय तक शामिल होता है। इसमें दो समानांतर ग्रुप शामिल होते हैं, एक होता है फाइनेंस ग्रुप और दूसरा शेरपा ग्रुप, इसे ट्रैक भी कहते हैं। वित्त ग्रुप का नेतृत्व G20 समूह में शामिल देशों के वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर करते हैं। वहीं शेरपा ग्रुप का नेतृत्व G20 प्रक्रिया में शामिल समन्वय सदस्य देशों के शेरपाओं की तरफ से किया जाता है, जो नेताओं के निजी दूत होते हैं। इनमें एक एंगेजमेंट समूह भी शामिल होता है जो G20 देशों के नागरिक समाजों, सांसदों, थिंक टैंकों, महिलाओं, युवाओं, श्रमिकों, व्यवसायों और शोधकर्ताओं को एक साथ लाते हैं और उनकी तरफ से पेश किए गए बातों को सम्मेलन में रखते हैं। G20 समूह के पास कोई स्थायी सचिवालय नहीं है। किसी भी देश को प्रेसिडेंसी दिलाने के लिए ट्राइका का समर्थन प्राप्त करना जरूरी होता है। हर ट्राइका में तीन देशों को शामिल किया जाता है, जिसमें पिछली, मौजूदा समय और आने वाली प्रेसिडेंसी देश शामिल होती है। उदाहरण के तौर पर भारत की अध्यक्षता के दौरान ट्राइका में इंडोनेशिया, भारत और ब्राज़ील शामिल होंगे, यानी अगले साल G20 की अध्यक्षता ब्राज़ील करेगा। G20 की लोगो और थीम की बात करें तो G20 लोगो में भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफ़ेद, हरे और नीले रंग से प्रेरित है, जिसमें धरती को भारत के राष्ट्रीय फूल कमल से जोड़ा गया है, जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। धरती जीवन के प्रति भारत के ग्रह समर्थन दृष्टिकोण को दर्शाती है, जो प्रकृति के साथ पूर्ण सामंजस्य रखता है। G20 लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में भारत लिखा हुआ है। भारत की G20 प्रेसिडेंसी की थीम वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य है, जिसे महा उपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। इसके साथ ही आज का हमारा विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.